कई लोगों को तीखा खाना बेहद पसंद होता है तो कुछ लोग तीखे से परहेज करते हैं मिर्च भले ही तीखा हो लेकिन इसके फायदे बहुत सारे है हरी मिर्च सबजी में डाल कर खाने से ज्यादा भूजन के साथ खाने में ज्यादा फायदे मंद होती है इसका नयमित प्रयोग करने पर आपका मोटापा घटाती है क्योंकि इसमें मिलने वाला इंटी ओक्सिडेंस मोटापे को कंट्रोल करता है और चर्वी बनने से रोकता है हरी मिर्च को मूड बूस्टर के रूप में भी जाना जाता है यह मस्तिष्क में इंडोर्फिन का संचार करती है जिससे हमारा मूड काफी हद तक खुशनुमा रहने में मदद मिलती है यदि आप खाने के साथ ताजी और हरी मिर्च का सेवन करते हैं तो यह विटामिन सी प्रदान करता है इसलिए अकसर आपने देखा होगा कि कई लोग खाने के वक्त सलाद के साथ मिर्च खाना पसंद करते हैं कई शोधों में लंग कैंसर से बचाव के और पर भी हरी मिर्च के प्रयों को फायदे मन्द माना गया है हालाकि अभी तक इसकी कोई प्रमानक पुश्टी नहीं हो सकी है हरी मिर्च के 7 दिल से जुड़ी बिमारियों के होनी की संभावना काफी हद तक कम हो जाती है और साथ ही रख्थकों की बिमारी से भी निजात मिलती है यदि आपको मलीरिया का बुखार हो गया है तो हरी मिर्च आपके लिए बेहत फायदे मंद हो सकता है इस दोरान आपको मिर्च को खाना नहीं है, बल्कि एक हरी मिर्च के बीज निकाल कर दो घंटे तक अंगूठे में बांधें, इस तरहें दो तीन बार बांधने से मलीरिया बुखार आना बंद हो जाता है, अलांकि यह तरीका जाद अतर लोगों के लिए कारगर साबित हुआ है, यदि इससे कोई फायदा नहों तो सीधे डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, वैसे तो आम और पर इसका इस्तिमाल, खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए ही किया जाता रहा है, लेकिन हाल में हुए कई शोधेज बात का दावा करते हैं कि हरी मिर्च खाने से कई स्वास